Hi everyone, this is Deepika. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Studywithcomfort में और आज हम पढ़ने वाले हैं T.H. Green का थ्योरी ऑफ राइट्स। इसके पहले के वीडियो में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अ, जो, अ, T.H. Green का कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी था। मैंने डिटेल में इस वीडियो पे इसे एक्सप्लेन किया है। Western Political Thought की Playlist पर आपको ये वीडियो मिल जाएगी। अगर आपने नहीं देखी है T.H. Green का कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी तो इसे जाकर ज़रूर देखिएगा। बहुत ही डिटेल में मैंने इस कंसेप्ट को यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। आज हम थ्योरी ऑफ राइट्स को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। मैं यहाँ पर आपको वो सारे, अ, डायमेंशन एक्सप्लेन करूँगी कि क्यों T.H. Green ने, अ, जो इनका ने, जो नेचुरल राइट्स हैं उनको कंसीडर नहीं किया, रिजेक्ट किया है, और इसके साथ साथ जो rights, uh, with the help of जो as a result of consent जो है कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है उसको भी रिजेक्ट किया है। तो इन सारे कंसेप्ट को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। Then T.H. Green का जो कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी है हम उसे यहाँ पर डिटेल में समझने वाले हैं। ओके, तो ये कुछ पूरा वीडियो रहने वाला है। तो उसके पहले, अ, एक हम्बल रिक्वेस्ट है गाइज, अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप मेरे साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करिएगा। जो, अ, इंस्टाग्राम की लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको मिल जाएगी, जहां पर आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं मेरे साथ। तो T.H. Green का थ्योरी ऑफ राइट्स अगर हम डिटेल में देखें तो थोड़ा सा हम बेसिक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं T.H. Green का यहाँ पर। तो एक इन्फ्लुएंशियल ब्रिटिश फिलोसफर थे T.H. Green, जो बिलोंग करते थे नाइनटीन्थ सेंचुरी पे। सो नाइनटीन्थ सेंचुरी में बहुत सारे चेंजेस, चेंजेस आ रहे थे। जो लिबरलिज्म का कंसेप्ट है, राइट, वो पॉजिटिव लिबरलिज्म में धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा था। जो वेलफेयर स्टेट का जो कंसेप्ट है वो धीरे धीरे ग्राउंड कर रहा था, और एक तरीके से पॉजिटिव, अ, पॉजिटिविटी, एक जो, जो फ्रीडम और लिबर्टी का कंसेप्ट है उसका पॉजिटिव नोशन यहाँ पर, अ, T.H. Green ने खुद डेवलप किया था। इसके पहले हमने लिबर्टी वाले वीडियो में देखा था। तो थ्योरी ऑफ राइट्स भी इनके जो लिबर्टी के कंसेप्ट से काफ़ी कुछ, अ, ज़्यादा इम्पैक्टेड रहेगा, को रिलेटेड रहेगा। ओके, इसीलिए मैंने आपको बोला है कि T.H. Green की थ्योरी ऑफ जो ऑन लिबर्टी, अ, जो लिबर्टी का कंसेप्ट है उसे ज़रूर देखना ताकि आप को रिलेट कर सको। ओके, तो यहाँ पर जो theory of rights T.H. Green के द्वारा डेवलप की गई, तो यहाँ पर एक शिफ्ट या डिपार्चर आपको देखने को मिलेगा क्लासिकल लिबर-, लिबरल ट्रेडिशन से। क्लासिकल लिबर-, लिबरल ट्रेडिशन जो बात करेगा नेचुरल राइट्स की, क्लासिकल लिबरल ट्रेडिशन जो बात करेगा निगेटिव एस्पेक्ट ऑफ लिबर्टी की, वहाँ से एक शिफ्ट देखने को मिलता है T.H. Green के political thought में। ये चीज़ हमने थ्योरी ऑफ लिबर्टी में भी समझा था कि किस तरीके से positive notion of the liberty जो T.H. Green के द्वारा दी गई वो एक डिपार्चर था क्लासिकल लिबरल ट्रेडिशन से, जो सपोर्ट करता है negative notion of the liberty को, ये हमने देखा था। Okay, so T.H. Green यहाँ पर अपनी थ्योरी ऑफ राइट्स पे इस बात पर फोकस करेंगे कि जो social and relational nature of rights है वो किस तरीके से राइट्स सोसाइटी से कनेक्टेड हैं या सोशल नेचर ऑफ राइट्स को यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे और बताएंगे कि कैसे इंटरकनेक्टेड है इंडिविजुअल के rights with the collective responsibilities, right. तो यहाँ पर राइट्स का मतलब ये नहीं है कि इंडिविजुअल की जो सेल्फ, जो, जो सेल्फ इंटरेस्ट है वो पूरे हों। राइट्स का मतलब यहाँ पर इंडिविजुअल के जो राइट्स हैं वो कलेक्ट, वो कनेक्टेड हैं किसके साथ, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज से। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब है कॉमन गुड से। जैसे जनरली राइट्स का हम मतलब क्या समझते हैं कि इंडिविजुअल से रिलेटेड है, इंडिविजुअल के राइट्स हो गए, इंडिविजुअल के जो भी, जो भी इंटरेस्ट है वो हो गया। जबकि T.H. Green यहाँ पर बताएंगे कि भाई राइट्स का मतलब यहाँ पर इंडिविजुअल तक लिमिटेड नहीं है, ये इंटरकनेक्टेड है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज से, कॉमन गुड को अचीव करने से। ओके, तो थ्योरी ऑफ राइट्स जो T.H. Green के हैं वो आपको मिलेंगे ग्रीन की lecture on the principles of political obligation में। और ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जो राइट्स है ना उसको बेसिकली क्या माना जाता है, absence of the external interference. जैसे मान लीजिए इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में एक राइट है, right to freedom of speech and expression. तो हर एक इंडिविजुअल को right to freedom of speech and expression है यहाँ पर। ओ मैं ओके, तो यहाँ पर अब कोई इंटरफेरेंस नहीं कर सकता भाई, हम अपना ओपिनियन पब्लिकली जाहिर कर सकते हैं, कोई इंटरफेरेंस नहीं है यहाँ पर। तो एक तरीके से ये जो, जो राइट्स हैं ये क्या हैं, एक तरीके से बाउंड्रीज हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल सोसाइटीज़ पे, राइट। वेस्टर्न पॉलिटिकल सोसाइटीज़ में राइट्स क्या हैं, बाउंड्रीज हैं, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल को अपनी फ्रीडम ऑफ थॉट, अपना freedom of action and other freedom guard करने के लिए कुछ बाउंड्रीज़ की ज़रूरत होती है। जैसे मान लीजिए ये एक इंडिविजुअल है, इसको अपनी, अपनी फ्रीडम को प्रोटेक्ट करना है, राइट, अपनी लिबर्टी को, जिसके जहाँ पर आप अपनी फ्रीडम को ये क्यों प्रोटेक्ट करना चाहता है, क्योंकि ये अपने एक्शंस ले सके, अपनी चॉइसेस बना सके। अब अपनी फ्रीडम को प्रोटेक्ट करने के लिए चाहिए होगा ना कि इसको एक अपने आसपास बाउंड्री बनाए ताकि इस पर कोई इंटरफेरेंस ना कर सके। इसी बाउंड्रीज को वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट पे राइट्स कहा जाता है। गेटिंग it? अब हम ये देखेंगे कि इन बाउंड्रीज का नेचर कैसा होगा जो T.H. Green के द्वारा एक्सप्लेन किया गया। सो T.H. Green एक अपना स्ट्रॉन्ग डिसएग्रीमेंट एक्सप्रेस करते हैं with the concept of natural rights, right. Natural rights को बहुत सारे, जैसे कि आपके आ, जैसे जॉन लॉक के द्वारा बहुत ही डिटेल में नेचुरल राइट्स की थ्योरी दी गई है, आपने पढ़ा भी होगा वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में, जिसके साथ T.H. Green ने डिसएग्रीमेंट एक्सप्रेस किया।
T H Green का मानना था कि जो नेचुरल राइट्स की थ्योरी है ये डेवलप किया गया as a result of philosophical failure to see that we have rights only as a member of society. T H Green का मानना था कि जो राइट्स हैं ये हमें तभी मिलेंगे जब हम किसी सोसाइटी का मेंबर बनते हैं। ओके, राइट्स बेसिकली क्या है, हम ये बाउंड्रीज कब बनाते हैं अपने आसपास, जब हम किसी सोसाइटी के मेंबर होते हैं। ओके, और तो फिर ये नेचुरल राइट्स का जो कंसेप्ट है ये फिलोसफिकल फेल्योर को एक्सप्रेस करता है। ओके, क्योंकि यहाँ पर हम नेचुरल राइट्स में सोसाइटी को नहीं कंसीडर कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर राइट्स क्या हैं according to T H Green, एक इंडिविजुअल को वो इंटाइटल्ड या क्लेम मिल रहे हैं जो society being a social member मिल रहे हैं, सोसाइटी का एक मेंबर होने के नाते हमें ये राइट्स मिल रहे हैं और इसी कारण ये नेचुरल राइट्स की थ्योरी को रिजेक्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर टी एच ग्रीन कहते हैं कि जो राइट्स हैं ये क्या है, दे आर बेसिकली इंटाइटल्ड, जो इंडिविजुअल्स है वो entitled to the rights because this enables us to fulfil our moral agency. तो एक तरीके से राइट्स क्या है, इंटाइटलमेंट है जो एक इंडिविजुअल को अपनी मोरल पर्सपेक्टिव या मोरल agency को फुलफिल करने के लिए इनेबल करते हैं। जैसे कि इंडिविजुअल अब कंट्रीब्यूट करेगा कॉमन गुड को अचीव करने में। तो बेसिकली यहाँ पर इस पैराग्राफ का मतलब क्या है जो टी एच ग्रीन बता रहे हैं कि भाई राइट्स का एम क्या है, पर्पज क्या है, गोल क्या है। सो राइट्स का गोल यहाँ पर क्या है, राइट्स का गोल ये है कि इंडिविजुअल अपनी जो सेल्फ रियलाइजेशन करेगा लिबर्टी का यूज़ करके और यहाँ पर अपने राइट्स को एक मोरल agency के रूप में इस्तेमाल करेगा और सोसाइटी में कॉमन गुड को कंट्रीब्यूट करेगा। तो पर्पस ऑफ राइट क्या है यहाँ पे, पर्पस ऑफ राइट का ये मतलब नहीं है कि हम एक इंडिविजुअल को सोसाइटी से प्रोटेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि सोसाइटी के अगेंस्ट कोई भी राइट नहीं होते हैं। वो फिर अगर सोसाइटी के अगेंस्ट में कोई क्लेम है, कोई इंटाइटलमेंट है, तो वो राइट्स नहीं रिकॉग्नाइज किए जाएंगे, राइट। तो एक तरीके से जो हमारे राइट्स हैं उनका पर्पस क्या है, कॉमन गुड को अचीव करना, किस जो टी एच ग्रीन के द्वारा कंसेप्ट दिया गया। अगर आपको नहीं समझ में आया है तो फर्दर मैं इसे एक्सप्लेन करती हूँ और सिंपलेस्ट वे पे कि जो टी एच ग्रीन की थ्योरी ऑफ राइट्स है, तो यहाँ पर टी एच ग्रीन कहते हैं कि जो राइट है एक तरीके की पॉजिटिव पावर है जो इंडिविजुअल के द्वारा एक्सरसाइज की जाती है सोसाइटी में रहते हुए और जिसका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एसेंशियल होती है कॉमन गुड को अचीव करने के लिए। गेटिंग इट? अब समझ में आया? प्रीवियस अगर स्लाइड में नहीं समझ में आया तो यहाँ पर टी एच ग्रीन का मतलब क्या है, पावर, जो राइट है वो क्या है, एक तरीके की पावर है जो इंडिविजुअल के द्वारा एक्सरसाइज किया जाता है बीइंग अ member of the society. और ये इसका डायरेक्टली पर्पस और एम क्या होता है? कॉमन गुड को अचीव करना या कॉमन गुड को प्रमोट करना। गेटिंग इट? ये हो गया rights according to T H Green. अब ग्रीन यहाँ पे प्राइमरली कंसर्न है किसके साथ में? जो राइट्स हैं उनका मोरल राइट्स के डायमेंशन पे। सो राइट्स की डायमेंशन इन्होंने मोरल राइट्स की डायमेंशन दी है, पर्सपेक्टिव दिया है, ना कि लीगल राइट्स का, ये ध्यान रखिएगा। ओके, तो यहाँ पर टी एच ग्रीन राइट्स को कहते हैं कि these are the moral rights और ये राइट्स जस्टिफाइड या रिकॉग्नाइज किए जाते हैं on the basis of moral values. Okay, not purely legal grounds. So ये जो इंडिविजुअल के राइट्स हैं इनकी डायमेंशन यहाँ पर क्या बताई गई है? मोरल राइट्स। जिस तरीके से लिबर्टी हम पढ़ रहे थे टी एच ग्रीन में, तो लिबर्टी की डायमेंशन क्या थी? पॉजिटिव फ्रीडम। ओके, उसी तरीके से जो राइट यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है टी एच ग्रीन के द्वारा, वो क्या है, उसका डायमेंशन क्या है? मोरल राइट्स। और ये बेसिकली मोरल राइट्स वो राइट्स हैं जो जस्टिफाइड और रिकॉग्नाइज किए जाते हैं on the basis of moral values, not purely on the legal grounds. ये ध्यान रखना है, बहुत ही यूनिक कंसेप्ट है जो भी राइट का कंसेप्ट यहाँ पर टी एच ग्रीन के द्वारा दिया गया। अब फर्दर अगर हम बात करें तो इस चीज़ को हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि जो राइट्स हैं ये सोसाइटी के द्वारा रिकॉग्नाइज किए जाने चाहिए। सो, सो राइट्स हैं basically they exist within a social system. And यही लाइन हमने एक्सप्लेन किया था जब हम ये बोल रहे थे कि टी एच ग्रीन ने नेचुरल राइट्स के कंसेप्ट को रिजेक्ट किया था और बोला था कि जो राइट्स हैं वो एक इंडिविजुअल को बीइंग अ सोसाइटी का जो मेंबर है उसके होने के नाते मिलते हैं। तो जो राइट्स हैं वो एग्जिस्ट कर रहे हैं एक सोशल सिस्टम में, मतलब सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं। फर्दर ग्रीन आर्ग्यू करते हैं कि अगर राइट्स को सोसाइटी के द्वारा रिकॉग्नाइज नहीं किए जाएंगे तो वो राइट्स नहीं होंगे। तो बेसिकली नो अनरिकॉग्नाइज्ड राइट्स, तो जो भी राइट्स होंगे वो सोसाइटी के द्वारा ज़रूर रिकॉग्नाइज किए जाने चाहिए। ओके, तो यहाँ पर जो सोसा-, जो, जो ग्रीन है वो एक क्लियर डिस्टिंक्शन देते हैं between the state and society और बताते हैं कि जो रिकॉग्नाइजिंग अथॉरिटी है on the matter of right, it is not the state but the moral consciousness of the community. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है राइट्स के बारे में कि जो, जो भी राइट्स हैं, ओके, सो राइट्स को रिकॉग्नाइज करने की अथॉरिटी क्या है? कम्युनिटी का कॉन्शियसनेस, सोसाइटी।
स्टेट का काम है इनको प्रोटेक्ट करना। तो राइट यहाँ पर रिकॉग्नाइज किसके द्वारा किया जा रहा है? Moral consciousness of the community. क्योंकि सो जो T H Green है ये मोरल राइट्स की बात कर रहे हैं, यहाँ पर लीगल राइट्स की बात नहीं कर रहे हैं। अगर स्टेट रिकॉग्नाइज करेगा तो हम उसे क्या कहते हैं? लीगल राइट्स। तो यहाँ पर ये बात करते हैं कि जो जो T H Green ने अपनी थ्योरी ऑफ राइट्स दी है, इस पे कहते हैं कि जो रिकॉग्नाइजिंग अथॉरिटी है on the matter of rights rights ये कॉन्शियसनेस ऑफ द कम्युनिटी है, ना कि स्टेट। स्टेट का काम है बस राइट्स को प्रोटेक्ट करना, सेफगार्ड करना। और on this it is a claim. तो राइट्स हमने पहला एक देखा था इंटाइटलमेंट है, एक पावर है। यहाँ पर फर्दर कहते हैं T H Green की जो राइट्स हैं दीज आर द क्लेम, और ये क्लेम इंडिविजुअल के द्वारा क्लेम किए जाते हैं जो गाइडेड होते हैं सेल्फ कॉन्शियसनेस से, और यहाँ पर रिकॉग्नाइज किए जाते हैं सोसाइटी से। तो समझ में आ गया कि राइट्स को रिकॉग्नाइज किसके द्वारा किया जा रहा है? Moral consciousness of the community के द्वारा, ना कि स्टेट के द्वारा। ओके, सो यहाँ पर T H Green फर्दर ये कहते हैं कि भाई ऐसे तो इंडिविजुअल के बहुत सारे क्लेम हो सकते हैं, जैसे कि हम क्लेम कर दें कि भाई हमें राइट टू एब्सोल्यूट राइट हो, एब्सोल्यूट राइट होना चाहिए हमारे पास फ्रीडम एंड एक्सप्रेशन का। भाई राइट्स तो एब्सोल्यूट नहीं हो सकते हैं भाई, freedom of the speech and expression के नाम पे आप दूसरों को भला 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 बुरा नहीं कह सकते हो ना, आप दूसरों की फीलिंग्स को हर्ट नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर T H Green कह रहे हैं कि दो की ये जो राइट्स हैं ये क्लेम है इंडिविजुअल्स की ऑन द सर्टेन थिंग्स, लेकिन जो ये क्लेम्स हैं ना ये इनका कॉमन गुड के साथ कन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए। अगर इसे समझना है तो एक आप सिंपल से एग्जाम्पल लो राइट टू प्रॉपर्टी का। ओके, राइट टू प्रॉपर्टी। अब इंडिविजुअल कहते हैं कि सॉरी T H Green कहते हैं कि इंडिविजुअल क्लेम कर सकता है राइट टू प्रॉपर्टी, क्लेम करता है, ये उसका राइट है राइट टू प्रॉपर्टी, लेकिन ये क्लेम का कॉन्फ्लिक्ट नहीं आना चाहिए कॉमन गुड के साथ में। मतलब इतना ज़्यादा गैप ना हो जाए जैसे कि फ्यूडल सिस्टम में था, एक तरफ पुअर हैं एक तरफ रिच हैं, और रिच के पास मोस्ट ऑफ मान लीजिए नाइन्टी परसेंट ऑफ द जो रिसोर्सेज हैं उन पर कब्जा है और पुअर के पास कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके की सोशल एंड इकोनॉमिक इनइक्वालिटी अगर आ जाएगी तो वो तो कॉमन गुड के साथ कन्फ्लिक्ट कर जाएगा ना क्लेम। तो यहाँ पर T H Green ये कहते हैं कि ये क्लेम्स वहीं तक ही जायज़ हैं या वहीं तक जस्टिफाइड हैं जब ये कॉमन गुड के साथ कन्फ्लिक्ट ना करें। तो यहाँ पर फर्दर जो स्टेट का मेन जो मेन फंक्शन है उसका है कि रिमूव करना उन सारे हिंडरेंसेस को, उन सारे हर्डल्स को या उन सारी बाधाओं को जो बीच में रोड़ा बनते हैं for on the way of implementation और enjoyment of the rights. So rights को इंजॉय करने की राह पे या इंजॉय करने की जो प्रोसेस है, राइट्स को एक तरीके से एक्सरसाइज करने की जो प्रोसेस है, उसमें जो भी हिंडरेंसेस आते हैं उसको रिमूव करना ही सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन है स्टेट का। ओके, तो अभी जो हमने ये डिटेल में राइट्स का कंसेप्ट पढ़ा है T H Green का, अब हम इसको थोड़ा सा मैं पॉइंट में आपको एक्सप्लेन करूंगी ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग हो आपकी जो भी अभी तक मैं हमने पैराग्राफ में एक्सप्लेन किया है। ओके, तो इसके पहले हम ऑलरेडी सारा कंसेप्ट पढ़ चुके हैं T H Green का। मैं आपको बस एक तरीके से रिवाइज कराऊंगी या समराइज करते हैं जो भी हमने अभी तक पढ़ा है। ओके, तो T H Green में सबसे इंपॉर्टेंट की कंसेप्ट हमने पढ़ा क्या कि rights as a social and relational, ये पहली कैरेक्टरिस्टिक है T H Green की थ्योरी ऑफ राइट्स की। अब इसे एक्सप्लेन करें अगर कि जो राइट्स हैं वो सोशल हैं एंड रिलेशनल हैं। सोशल कैसे हैं, हमने देखा कि जो राइट्स हैं वो इंडिविजुअल को कैसे मिलते हैं, being a member of social community. So individual जो सोशल कम्युनिटी की मेंबरशिप रखता है, इसकी वजह से उसे कुछ राइट्स दिए जाते हैं और ये राइट्स रिकॉग्नाइज किए जाते हैं इसी सोशल कम्युनिटी के द्वारा। और साथ ही साथ ये रिलेशनल है। ओके, रिलेशनल कैसे है कि जो ये राइट्स हैं इंडिविजुअल के, इसके साथ साथ इंडिविजुअल के राइट्स के साथ साथ ही social relationship and social obligation, जो ऑब्लिगेशन है वो भी इनहेरेंट है। मतलब इंडिविजुअल के राइट्स कॉमन गुड के साथ कन्फ्लिक्ट नहीं करने चाहिए, कॉमन गुड को कंट्रीब्यूट करना चाहिए इंडिविजुअल के राइट्स। ये रिलेशनल हो गया। सोशल है, ये भी समझ में आ गया दोनों कंसेप्ट। फिर से अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो सोशल कैसे है कि जो T H Green कहते हैं कि इंडिविजुअल को ये राइट्स क्यों मिले हुए हैं, क्योंकि इंडिविजुअल उस सोशल कम्युनिटी का मेंबर है, इसलिए उसे राइट्स मिले हैं और यही राइट्स इस सोशल कम्युनिटी के द्वारा रिकॉग्नाइज किए गए हैं। रिलेशनल है क्योंकि इंडिविजुअल के राइट्स कॉमन गुड को अचीव करने पे हेल्प करेंगे, तो जो भी इंडिविजुअल के राइट्स होंगे वो कॉमन गुड या सोशल ऑब्लिगेशन या सोशल कमिटमेंट के अगेंस्ट नहीं होंगे। Getting it? Next है पॉजिटिव पावर। तो यहाँ पर T H Green कहते हैं कि जो राइट्स हैं ये एक तरीके से पॉजिटिव पॉजिटिव राइट्स का मतलब ये है कि जो राइट्स हैं वो एक तरीके से पावर है जो इंडिविजुअल के द्वारा एक्सरसाइज किया जाता है for the fully development of the and exercise their capacities.
राइट। तो rights क्या है, एक तरीके की पावर है जो सर्टेन नेसेसरी कंडीशन देती है इंडिविजुअल को, जहां पर इंडिविजुअल अपनी कैपेसिटीज़ को एक्सरसाइज करता है, अपना सेल्फ रियलाइजेशन करता है, अपना सेल्फ डेवलपमेंट करता है। और इस तरीके से individual had a right to social, economic and educational opportunities जो इंडिविजुअल को एक मीनिंगफुल लाइफ जीने पे हेल्प करता है। गेटिंग it? तो ये पॉजिटिव राइट्स समझ में आ गया आपको यहाँ पर। नेक्स्ट है interdependence of rights and responsibilities. हमने देखा कि T.H. Green कहते हैं कि जो इंडिविजुअल के rights हैं वो कॉमन गुड के अगेंस्ट में नहीं होंगे, कॉमन गुड के के साथ कन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे। ओवरऑल मतलब यहाँ पर यह है कि जो इंडिविजुअल के राइट हैं ये बेसिकली कंट्रीब्यूट करेंगे कॉमन गुड को। ओके, कॉमन गुड को यहाँ पर कंट्रीब्यूट करेंगे। तो rights और रिस्पॉन्सिबिलिटीज इंटरडिपेंडेंट हैं। इंडिविजुअल को rights हैं लेकिन उसके साथ साथ इंडिविजुअल के पास कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, सोशल ऑब्लिगेशंस हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, इंडिविजुअल को जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं टुवर्ड्स द कम्युनिटी उनको ध्यान में रखते हुए अपने जो rights हैं उसको इंजॉय करना है। इस तरीके से rights are not the absolute entitlements. Okay, so rights क्या है, these are not the absolute entitlements. यहाँ पर ऑब्लिगेशन मतलब ड्यूटीज और राइट्स दोनों के साथ में एक बैलेंस बिठाने की कोशिश की गई है। यहाँ पर एग्जाम्पल दे सकते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जहाँ पर हमारे पास फंडामेंटल राइट्स के साथ साथ हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज़ का भी कंसेप्ट है। हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो थे वो नहीं थे और इसको एड ऑन किया गया है। तो आप मुझे बताइएगा कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट में हैं और आर्टिकल्स, साथ ही साथ जो भी आर्टिकल है इसका वो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट और किस आर्टिकल पे मेंशन है। तो आप एग्जाम्पल यहाँ पर दे सकते हो कि किस तरीके से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी rights और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बीच में इंटरडिपेंडेंस दिखाई गई है और जो जो इंडिविजुअल के इंटाइटलमेंट्स हैं और उसके सोशल ऑब्लिगेशंस के साथ साथ में बैलेंस बिठाया गया है। नेक्स्ट है जो हमने पढ़ा T.H. Green में कि स्टेट का रोल क्या है rights के रिगार्डिंग में। तो स्टेट का रोल है, प्राइमरी रोल है कि इन rights को प्रोटेक्ट करना। तो यहाँ पर T.H. Green कहते हैं कि स्टेट का बहुत ही क्रूशियल रोल हो जाता है इन rights को प्रोटेक्ट एंड प्रमोट करने के लिए। तो स्टेट एक तरीके से एक ऐसा इंस्टीट्यूशंस है जो रिस्पॉन्सिबल है to ensuring the social justice, equal opportunities and well being of all the members of the society. तो यहाँ पर स्टेट की ड्यूटी क्या है?
ऐसी नेसेसरी कंडीशंस को क्रिएट करना जो सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ को रिमूव करे और जो जो भी इंडिविजुअल के राइट्स को एक्सरसाइज करने में हैंडल होते हैं, ये जो सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ हैं ये इंडिविजुअल की राइट्स को इंजॉय करने पे एक तरीके से बाधाएँ हैं। तो स्टेट को वो सारे नेसेसरी एक्शंस लेने चाहिए जो इन सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ को करेक्ट कर सके या इन्हें ख़त्म कर सके। भाई जब समाज में सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ नहीं होंगी तभी तो इंडिविजुअल अपने राइट्स को इंजॉय कर पाएगा। आप अभी इंडियन सोसाइटी में जिस समाज में हम रह रहे हैं, आप देख लीजिए गरीब आदमी को अपने दो वक्त रोटी का ही चिंता रहता है कि वो अपनी दो दो टाइम की मील को ही आ, कर पाए, ओके, का की व्यवस्था कर पाए। उसे अपने राइट्स एंड ऑल इतना ज़्यादा वो नहीं रहता क्योंकि भाई उसके उसकी सिचुएशन ऐसी है। तो यहाँ पर T H Green कहते हैं कि जो स्टेट है उसको इन सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ को रिमूव करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि ऐसी सर, ऐसी पॉजिटिव कंडीशंस क्रिएट की जा सकें जहाँ पर इंडिविजुअल्स के राइट्स को प्रोटेक्ट एंड प्रमोट किया जा सके। ओके, नेक्स्ट है, हमने देखा कि common good and public interest. तो T H Green ने अपनी थ्योरी पे हमने ऑलरेडी इस चीज़ को देखा है कि कहते हैं कि भाई इंडिविजुअल के राइट्स को ना हमें कॉमन गुड के कंटेक्स्ट पे समझना है, पब्लिक इंटरेस्ट के कंटेक्स्ट पे समझना है। जो राइट्स हैं ये क्या है, इस, इस तरीके से इंजॉय करना है, इस तरीके से एक्सरसाइज किया जाना चाहिए इंडिविजुअल्स के द्वारा जो overall wellbeing of the community को कंट्रीब्यूट करे एज अ होल। सो यहाँ पर balancing individual rights with the collective welfare was a central aspect of the Green's theory of rights, कि किस तरीके से इंडिविजुअल राइट्स को कॉमन गुड के साथ में बैलेंस किया जाए। ओके, तो ये हम डिटेल में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो ये था T H Green का concept of rights. ऑलरेडी मैंने आ, बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया है। पहले मैंने आपको पैराग्राफ वाइज में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, फिर मैंने उसको पॉइंट वाइज समराइज़ किया। अब आप पर डिपेंड करता है कि आप इसे कैसे समझ पाते हो। तो कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आज का डिस्कशन आपको कैसा लगा। कंक्लूड करें अगर हम आज के टॉपिक को, तो T H Green की जो थ्योरी ऑफ राइट्स है इसने एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट डाला हमारे development of the social liberalism में, और एक तरीके से social and moral framework of the rights यहाँ पर डेवलप किया गया T H Green के द्वारा। और दो की जो T H Green की थ्योरी ऑफ राइट्स है, it is subject to criticism and debate, और but still we can say that कि जो T H Green ने अपना यूनिक पर्सपेक्टिव दिया है टी थ्योरी की, जो राइट्स की थ्योरी पे, इसने बेसिकली स्टेट को एक इम्पॉर्टेंट रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है to promote the social justice, equality, क्योंकि इस तरीके की चीज़ें आज के भी मॉडर्न स्टेट पे आपको देखने को मिलती है कि स्टेट को क्या करना चाहिए, सोशल जस्टिस और इक्वालिटी को प्रमोट करना चाहिए। तो आज कॉन्टेम्प्रेरी पॉलिटिकल थ्योरी में जो भी डिस्कशंस हैं उनको शेप करने पे एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा T H Green के दौरा में। आज भी ये बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है, स्पेशली जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग की की बात करते हैं या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करते हैं, उन सब में हमारा आइडिया या हमारा पर्पस क्या होता है, सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी को प्रमोट करना। तो इस तरीके से आप करंट अफेयर से या कॉन्टेम्प्रेरी पॉलिटिकल थ्योरी से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते सकते हो कंक्लूजन में, अगर आपको एक्स्ट्रा मार्क्स चाहिए तो। तो ठीक है, this is all for today guys, see you in the next video. अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, नीचे कमेंट करिएगा, अगर कोई डाउट हो आपको या वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट करिएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी इस वीडियो के, जहां पर आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं मेरे साथ में। और अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो भी आप मुझे बता सकते हैं। और यस, चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करिएगा। स्टिल मेरी 85% जो मेरे व्यूवर्स हैं वो नॉट सब्सक्राइबर हैं, तो मुझे समझ में नहीं आता गाइज़, अगर आपको वीडियोज़ हेल्पफुल हो रही हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करिए, इसमें आपका कुछ नहीं जाता है, बट लेकिन हाँ चैनल को अब अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन होता है ग्रो करने के लिए। अगर हम लोग इतने एफर्ट्स करते हैं, हार्डवर्क करते हैं ताकि चैनल ग्रो करे, तो आपका कंट्रीब्यूशन एंड सपोर्ट बहुत ज़रूरी है गाइज़। तो आई होप कि you understand the value of कि किस तरीके से आप इसको कंट्रीब्यूट कर सकते हो। And yes, thank you for all the love and support. Bye bye, take care, keep learning, keep exploring.